मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आज राजस्थान के 19 नए जिलों का उद्घाटन कर दिया है और इसी के साथ अब राजस्थान में कुल मिलाकर 50 जिले और 10 संभाग हो गए हैं। नए जिले बनने से आमजन में खुशी तो है ही, लेकिन उसके साथ ही उनकी परेशानी भी बढ़ गई है। और ऐसा इसलिए क्योंकि अब प्रदेश में तकरीबन 2.06 करोड़ लोगों का एड्रेस बदल गया है। अब एड्रेस बदला है तो जाहिर सी बात है कि बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स भी अपडेट आपको करवाने होंगे। ऐसे में बहुत सारे लोगों के मन में यह सवाल है कि नया पता क्या होगा, इसमें गांव, तहसील किस हिसाब से बदलवाने हैं और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स को बदलवाने की ज़रूरत होगी। इसके साथ ही किन दस्तावेजों को सरकार द्वारा ऑटोमेटिक अपडेट किया जाएगा। तो चलिए आज हम आपके इन्हीं सब सवालों का जवाब देंगे। आपको बता दें कि एड्रेस बदल जाने से अब Aadhaar card, driving licence, passport, Jan Aadhaar, PAN card, जन्म प्रमाण पत्र, राशन कार्ड और मैरिज सर्टिफिकेट जैसे कई सारे डॉक्यूमेंट्स में अपना एड्रेस अपडेट आपको करवाना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट्स में परिवर्तन करने के लिए आमजन को काफी मशक्कत भी करनी पड़ेगी। तो वहीं कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे भी हैं जिनको अपडेट करवाने में आपकी जेब भी ढीली हो सकती है। जैसे यदि आप भी नए जिले की भूमिका में आते हैं तो आपको अपने डॉक्यूमेंट्स में जिले का नाम बदलवाना होगा, यानी पहले जिस जिले का नाम आता था अब उस जिले की जगह पर नए जिले का नाम आएगा। उसके बाद आपकी पंचायत समिति बदल दी गई है तो उस पंचायत समिति का नाम भी अपडेट होगा। अब यहाँ आप सभी के मन में एक सवाल होगा कि जो वर्तमान में आपके पास जो दस्तावेज है जो कि फिलहाल अपडेटेड नहीं है तो क्या वह वैलिड नहीं रहेंगे? आप सभी को बता दें कि वर्तमान में जो दस्तावेज आपके पास है वे अभी वैलिड माने जाएंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि दस्तावेजों को अपडेट करवाने का प्रोसेस शुरू होने में अभी समय लग सकता है। माना यह भी जा रहा है कि ये काम 3 से 4 महीने बाद शुरू होगा और सभी लोगों के डॉक्यूमेंट्स अपडेट होने में काफी ज्यादा समय भी लग सकता है। वहीं आपका एक ऐसा दस्तावेज भी है जिसको सरकार की ओर से ऑटोमेटिक अपडेट किया जाएगा और यह है आपका अपना पहचान पत्र और आपका वोटर आईडी कार्ड। चुनाव आयोग की ओर से पहचान पत्र और वोटर आईडी कार्ड में अपने आप बदलाव किया जाएगा। जिन नए जिलों में आप निवास कर रहे हैं उसका एड्रेस बदलकर पहचान पत्र में बदलाव किया जाएगा। इसके लिए आपको कहीं पर भी बदलाव करने के लिए जाने की जरूरत नहीं होगी। नए जिलों के गठन पर और उद्घाटन पर आपकी क्या कुछ राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, Punjab Kesari, Rajasthan.